Hello my YouTube family, welcome back to your own channel. Today again I am presenting a new and latest hairstyle for you lovely people. Let's do it.
Hello guys, welcome back to my channel. आज हम कुछ लेटेस्ट हेयर स्टाइल सीखेंगे थ्रेड के साथ विद ponytail. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें सबसे पहले क्या करना है गाइस, हमें सबसे पहले एक लो पोनी बनानी है और फ्रंट से हमारा जो रहेगा हेयर वो रहेगा proper sleek hair, neat and clean hair रहेगा। और आपको जो पोनी बनानी है वो काफ़ी टाइट बनानी है। उसके बाद आप हमें क्या करना है, हमें इक्वल एक थ्रेड लेना है जो भी आपके पास अवेलेबल हो, उसको इक्वल आपको करना है। और इक्वल करने के बाद सेंटर में आपको पोनी के ऊपर रखना है और आपको ये ऐसे सेम जैसे मैं कर रहा हूँ आपको सेम वैसे ही एक लेफ़्ट एक राइट तरफ की तरफ राउंड करते हुए चले जाना है। राउंड करने के बाद आपको क्या करना है, आपको जो हमारी पोनी है पोनी में से इक्वल सेक्शन लेने हैं। बिल्कुल जो हमारी पोनी बिल्कुल इक्वल लेंगे सेक्शन, ना मोटा ना पतला, लेफ़्ट राइट सेम होना चाहिए सेक्शन। उसके बाद हमारे पास दो थ्रेड के मुंह बचे हैं, सिरे बचे हैं, उसको हम एक राइट की साइड ले आएंगे और एक लेफ़्ट की साइड ले आएंगे। अब इसमें क्या करना है, आपको राउंड पूरा करना है। इसको आपको फोर या थ्री आपको डिसाइड करना होगा कि आपको आपका थ्रेड कितना बड़ा है और आपकी डेंसिटी कितनी है हेयर की, तो उसके अकॉर्डिंग आपको डिसाइड करना होगा कि आपको थ्री राउंड करने हैं थ्रेड के या फोर राउंड करने हैं। मैंने फोर किए हैं। फोर करने राउंड करने के बाद हमने एक सेक्शन निकाला है राइट की साइड की तरफ। अब हमें उसके नीचे से आपको फोर अगेन फोर राउंड करने हैं, उसको साइड में छोड़ देंगे उस वाले सेक्शन को। अब अगेन हमें फोर राउंड करेंगे, जो भी आपने अगर थ्री राउंड के तो थ्री राउंड करने हैं, अगर फोर राउंड के तो फोर राउंड करने हैं। मैंने फोर किया तो हम भी इसमें भी हम फोर करेंगे। ये आपको फोर राउंड हो गए। अगेन हमें क्या करना है, फिर इक्वल सेक्शन निकालेंगे और इसको राइट साइड में छोड़ देंगे और उसके नीचे से आपको थ्रेड निकालना है। और ध्यान रहेगा इस थ्रेड बिल्कुल उसके जो ऊपर वाला सेक्शन है बिल्कुल उसके इक्वल होना चाहिए, गैप नहीं होना चाहिए उसमें ज़्यादा, बिल्कुल उसके सेम रहना चाहिए। अब ये देखिए हमने फोर थ्रेड कर दिए। फिर अगेन वही सेम टेक्निक करेंगे हम, हमें थ्रेड सॉरी थ्रेड कह रहा हूँ, सेक्शन निकाला एंड then उसके नीचे से थ्रेड लिया एंड फिर वही फोर राउंड करेंगे हम। ये देखिए, और उसको टाइट करना है आपने, बिल्कुल भी लूज़ नहीं करना है। जितना आप टाइट करोगे उतना अच्छी आपकी शेप आएगी उस जो हम हेयर स्टाइल क्रिएट कर रहे हैं। अगर आप लूज़ करोगे तो बिल्कुल लूज़ हो जाएगा, वो शेप नहीं आएगी जो हम चाह रहे हैं, हमारे हेयर स्टाइल में शेप आनी चाहिए।
वो वाली चीज़। अगर गाइज़ आप लोगों को ये अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, जिसको भी ऐसा हेयर स्टाइल सीखना है या वो नहीं बना पा रहा है उसकी हेल्प हो जाएगी। तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। अगर आप खुद चैनल पर नया देख रहे हो तो प्लीज़ हम आप लोग वीडियोस देखते हो बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो प्लीज़ एक सेकंड लगेगी आपकी, तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। अगर कुछ भी आपको पार्ट अच्छा लगता है तो उसके लिए आप कमेंट्स कर सकते हो, अगर अच्छा नहीं लगता उसके लिए भी आप कमेंट्स कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये देखिए गाइस हमारा थ्रेड ख़त्म होने वाला है, तो हम उतने ही सेक्शन लेंगे जितने हम स्टार्टिंग से लेते हुए आ रहे हैं। ये नहीं कि हमारा थ्रेड ख़त्म होने वाला तो हम दो दो सेक्शन लेंगे। आप फोर सेक्शन लेते आ रहे हो तो फोर सेक्शन ही लोगे। अब ये गाइस देखिए थ्रेड हमारा बिल्कुल ऑलमोस्ट ख़त्म होने को आया है। और ये देखिए हमने थ्रेड उतना ही लिया था जितनी हमारी हेयर की डेंसिटी है। अगर आपकी बहुत ज़्यादा हैवी डेंसिटी हो आप थ्रेड और ज़्यादा ले सकते हो। ये देखिए अब इसके बाद आपको क्या करना है, जो लास्ट वाला बिल्कुल जो एंड्स रह जाएगा बिल्कुल थ्रेड का, ये देखिए इसमें सेक्शन अगर हो पाया तो ठीक है, नहीं तो आप कट भी कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि ये थ्री या फोर राउंड नहीं हो पाएंगे हमारे, तो इसको वहीं पे स्टॉप करके आप कट करके पिन भी लगा सकते हो। बट हमारा हो गया था फोर, तो हमने इसलिए छोड़ा नहीं। अब इसमें क्या करना है, हमने बॉब पिन से इसको टाइटली अच्छे से लॉक कर दिया है। लॉक करने के बाद अब हम लेफ़्ट साइड भी हमें सेम टेक्निक बिल्कुल एज इट इज़ फॉलो करनी है जैसे हमने राइट साइड में की है। कुछ भी चेंजेस नहीं है, जैसे आपने फोर निकाले हैं वैसे ही सेम लेफ़्ट साइड में भी फोर निकालना है और सेक्शन लेना है, फिर सेक्शन के नीचे से लेना है आपको, बिल्कुल सेम वही टेक्निक फॉलो करनी है आपने। ये देखिएगा इस हमारा लेफ़्ट साइड का मैंने इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती। अब हमें क्या करना है, इसमें जो सेक्शन निकालते हैं पहले बैक कॉम करना है। बैक कॉम करने के बाद हमें टोंग मशीन से हमें 25 नंबर की मैं टोंग यूज़ कर रहा हूँ और इसको वेव्स क्रिएट करने हैं। हमारी डमी की जो लेंथ है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, इसलिए हमारे प्रॉपर जो हॉलीवुड वेव्स आने चाहिए थे वो आ नहीं पाएंगे। बट मैंने एक आपको एग्जांपल के तौर पे मैंने आपको बता दिया है कि आपकी अगर लेंथ लंबी हो तो आप इसी तरह से कर्ल्स करना है आपको, सॉरी वेव्स करने हैं आपको। और ऐसे ही आपने लेफ़्ट है तो लेफ़्ट साइड की तरफ, राइट है तो राइट साइड की तरफ टोंग का यूज़ करना है। इस बात का बहुत ध्यान रखना, तभी आपके वेव्स दोनों तरफ से इक्वल लगेंगे, नहीं तो वो लेफ़्ट एक लेफ़्ट लगेगा राइट लगेगा, तो ये गलती नहीं करनी है आपको। ये देखिए पहले मैंने लेफ़्ट वाले साइड किया तो पूरा मेरी टोंग देखिए पूरी इनवर्ड्स में चल रही है, और जब मैं राइट की तरफ करूँगा तो मेरी टोंग आउटवर्ड्स में चलेगी। अब यहाँ पे हमें बैक कॉम करना है ताकि ये अच्छे से फैल जाए। अब ये देखिए गाइस, एक दिक्कत डमी में ये है कि इस राइट साइड की लेंथ इसकी बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट है और लेफ़्ट साइड की लेंथ बहुत अच्छी है, इसलिए हमारे प्रॉपर हॉलीवुड वेव्स नहीं हो पाएंगे। तो मैंने आपको एग्जांपल के तौर पे बस सेम टेक्निक यही फॉलो करनी है, आपकी लेंथ इक्वल होनी चाहिए, बिल्कुल सेम वही लुक क्रिएट होगा जो हम चाह रहे हैं। बट आपको टोंग देखनी होगी, मैंने राइट साइड से आउटवर्ड्स की तरफ ली है और लेफ़्ट साइड से इनवर्ड्स की तरफ ली है।
देन होने के बाद आपको क्या करना है, आपको कोई भी जी कॉम लेनी है और आपको ये सारे वेव्स खोल देने हैं। अगर इसकी लेंथ इक्वल होती तो प्रॉपर ये नीचे की तरफ हॉलीवुड वेव बन जाते हैं इसकी प्रॉपर, बट इसकी लेंथ शॉर्ट है राइट साइड की तरफ तो इसलिए नहीं बन पाएगी। तो आपको सेम टेक्निक यही फॉलो करनी है, बट आपको ये same hair style as it is ऐसे ही बनेगा, सो डोंट वरी। एंड ये देखिए गाइज हमारा फाइनल लुक कैसा लगा आप लोगों को, प्लीज़ कमेंट ज़रूर बताना। अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। Okay bye bye.